Hello friends, foundation of R software में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। आज इस लेक्चर में हम इस बात के बारे में समझना चाहते हैं कि इस कोर्स को हम कैसे हैंडल करेंगे। मैं एज इंस्ट्रक्टर आपको इस कोर्स को किस तरीके से पढ़ाने वाला हूँ और एज ए स्टूडेंट आपको इस कोर्स को कैसे समझना है। और इस समस्या के पीछे कारण है, वह यह है कि यह एक सॉफ्टवेयर से संबंधित कोर्स है। जब आप हमारे क्लास में बैठे होते हो, हम आपको जो भी कुछ करने को कहते हैं, आप अपने कंप्यूटर पर उसको करने की कोशिश करते हो और अगर कहीं पे कोई मिस्टेक आती है, कोई गलती होती है, तो हम आपके पास आ जाते हैं और हम आपके कंप्यूटर में देख करके आपको ये बता देते हैं कि देखिए यहाँ पे आपने ये मिस्टेक करी है। लेकिन आज हम और आप आमने सामने नहीं बैठे हुए हैं, लेकिन इसके बावजूद हम कुछ ऐसा करना चाहते हैं कि ये समस्या हमारे बीच में ना आए और हम इस कोर्स को उसी तरीके से कर सकें जैसे कि हम और आप आमने सामने बैठे हों। उसके लिए हम इस कोर्स को कैसे हैंडल करने वाले हैं उसके बारे में आज हम बात करते हैं। और ये कुछ छोटे-छोटे से नियम हैं जो हमको और आपको दोनों को उनका पालन करना है और इन नियमों का पालन करते हुए हम इस कोर्स को अच्छे से कर पाएंगे। तो सबसे पहले तो बात यह है कि इस कोर्स को करने के लिए मेरे पास दो चीज़ें हैं। एक तो मैंने स्लाइड बनाई हुई है और उस स्लाइड पर लिखने के लिए आप ये देख सकते हो कि हमारे पास एक स्पेशल तरीके का पेन है जिससे हम अपने कंप्यूटर स्क्रीन पर लिख सकते हैं। तो हम आपको उन स्लाइड की सहायता से लिख करके और मुंह जबानी दोनों में समझाने की कोशिश करूंगा और जो भी कुछ मैं आपको समझाने की कोशिश करूंगा और अगर उसको आर सॉफ्टवेयर में, में करके दिखाने की आवश्यकता है तो उसको मैं आपको आर सॉफ्टवेयर में करके भी दिखाऊंगा। तो अब हमारे पास कई तरह की चीज़ें हो गई जो मैं आपको समझाना चाहता हूं।
जो मैं आपको आर सॉफ्टवेयर में करके दिखाना चाहता हूँ और उसके बाद हमारा आर सॉफ्टवेयर से क्या आउटपुट आ रहा है उसको भी मैं आपको समझाना चाहता हूँ। और इसी बात को समझाने के लिए मैं आपको अगले कुछ मिनटों में कुछ इंस्ट्रक्शंस देना चाहता हूँ और मैं आपसे रिक्वेस्ट करता हूँ कि आप उन इंस्ट्रक्शंस का पालन करिए और जब हम और आप एक दूसरे का हाथ पकड़ के चलने की कोशिश करेंगे तो हमारा रास्ता पार हो जाएगा और अंततः मैं आपको आर सॉफ्टवेयर सिखाने में और आप आर सॉफ्टवेयर को सीखने में सक्सेसफुल हो जाएँगे। सो, देखिए हम अपने अब स्लाइड्स की शुरुआत करते हैं। देखिए ये तो हमारा पहला एक ऐसा हमारा स्लाइड होगा जहाँ पर मैंने इस कोर्स का टाइटल दिया हुआ है। यहाँ पर हमने लेक्चर की संख्या दी हुई है। जैसे उदाहरण के लिए ये हमारा लेक्चर ज़ीरो है और इस लेक्चर का हमारा टॉपिक क्या होगा, हम इसमें से क्या करना चाहते हैं उसके बारे में बात करी है। तो मैंने यहाँ पे देखिए ये कोर्स दिया हुआ है, कोर्स का title how to learn and follow the course, और यहाँ पर हमारा नाम और जो हमारा एफिलिएशन है जहाँ पर मैं काम करता हूँ उसके बारे में दिया गया है। अब इसके बाद में जब भी हम अपनी स्लाइड में कहीं पर इस तरीके से नीले कलर में कोरियर न्यू फ़ॉन्ट में जो भी लिखेंगे, इसका मतलब होता है कि ये हमारा आर सॉफ्टवेयर का कुछ कमांड है, अर्थात ये चीज़ हमारी आर सॉफ्टवेयर में काम करेगी। अगर हम ये हमने जो भी नीले कलर में कोरियर न्यू फ़ॉन्ट में यहाँ पे लिख करके रखा हुआ है, इसको अगर हम अपने आर सॉफ्टवेयर में टाइप करके एग्जीक्यूट करेंगे तो ये काम करेगा। इसके अलावा ये काले रंग में कैलिबरी फ़ॉन्ट में देखिए मैंने लिखा हुआ है, ये देखिए यही फ़ॉन्ट है कैसा मैंने यहाँ पे टाइप किया हुआ है। इसका मतलब होता है कि ये हमारा एक यूजुअल एक्सप्रेशन है, उसके थ्रू हम उसको आपके बारे में, हम उस चीज़ के बारे में आपको समझाना चाहते हैं, बताना चाहते हैं। तो ये हमारा कोई एक नॉन मैथमेटिकल स्टेटमेंट होगा, राइट। कैसे उदाहरण के लिए अगर हम कहें आपको, आ, जैसे आर सॉफ्टवेयर में अगर आपको किसी भी वैल्यू को इनपुट करना है, किसी भी वैल्यू को असाइन करना है, तो उसका जो असाइनमेंट ऑपरेटर होता है, ये हमारा पहला ऑपरेटर होता है कि उसमें हम लेफ़्ट एरो और एक डैश साइन लगा दें, जैसे ये है, जैसे ये लेफ़्ट एरो का साइन और ये एक डैश, और दूसरा ऑप्शन हमारा होता है इक्वलिटी साइन। तो अब अगर मान लीजिए कहीं पर मैंने ऐसे लिखा हुआ है, जैसे देखिए यहाँ पर ये लिखा हुआ है, मैंने लिखा यहाँ पे नीले फ़ॉन्ट में x असाइनमेंट ऑपरेटर 20। इसका मतलब हुआ कि ये जो एक्सप्रेशन है ये हमारे आर सॉफ्टवेयर का एक्सप्रेशन है और इसका मतलब ये है कि यह 20 वैल्यू को x में असाइन करता है, राइट। तो इसी तरीके से इसी बात को अगर हमने यहाँ पे ऐसे लिखा है कि x इक्वल टू ट्वेंटी, इसका मतलब ये है कि ये हमारी जो 20 वैल्यू है ये इस x के अंदर असाइन हो गई है। और इसी बात को देखिए मैंने यहाँ पे काले रंग के कैलिब्री फ़ॉन्ट में लिखने की कोशिश करी है। तो ये हमारी और आपकी एक अंडरस्टैंडिंग है कि हम इस तरीके से अपनी स्लाइड को लिखने की कोशिश करेंगे। अब उसके बाद हम अगर कोई भी अपना जो आर का इंस्ट्रक्शन है उसको अगर हम आर सॉफ्टवेयर पर एग्जीक्यूट करने की कोशिश करेंगे तो उसका हमारा क्या आउटकम होगा। इस बात को दिखाने के लिए मैंने यहाँ पे देखिए ऐसे कुछ किया होगा। ये जो एक साइन है ये आपको दिखाई दे रहा है ग्रेटर देन साइन। ये ग्रेटर देन साइन आप अभी आगे सॉफ्टवेयर में देखेंगे, ये हमारा प्रॉम्प्ट साइन होता है और इसके आगे हम अपना कमांड टाइप करने की कोशिश करते हैं। तो जब भी हम यहाँ पे अगर मैंने ऐसे लिखा हुआ है कि ये ग्रेटर देन साइन और x इक्वल टू ट्वेंटी, इसका मतलब ये है कि x इक्वल टू ट्वेंटी को आर सॉफ्टवेयर में एंटर किया गया है। और उसके बाद जब हमने यहाँ पे अगली लाइन में ये ग्रेटर देन साइन लिखा हुआ है और लिखा हुआ है x, इसका मतलब ये है कि मैंने यहाँ पर x को टाइप किया और उसके बाद में मैंने इसमें एंटर कर दिया। एंटर का मतलब है कि जो एंटर की की होती है आपके कंप्यूटर में, आपके कीबोर्ड में। और उसके बाद में ये जो हमारा आया है ये हमारा आउटकम आएगा। तो अगर हम ऐसा काम अपने सॉफ्टवेयर में करने की कोशिश करेंगे तो हमको कुछ ऐसा दिखाई पड़ेगा, राइट। और उसी तरीके से हम आपको एक और एग्जाम्पल लेते हैं, एक और उदाहरण लेते हैं कि आपको अच्छे से समझ में आ जाए। ऐसे देखिए मैंने यहाँ पर लिखा हुआ है y equal to x into two. अब देखिए यहाँ पर अगर मैं अपने, अपने इस कलर को भी चेंज करना चाहता हूँ तो ये सुविधा हमारे पास है। मैंने यहाँ पे कर दिया कि y इक्वल टू, ये हमारा साइन होता है मल्टीप्लिकेशन का। तो आप ये देख सकते हैं कि मैं इस स्लाइड के ऊपर लिख भी सकता हूँ। और देखिए मैंने कुछ अगर गलती भी लिख दिया है तो उसको मैं इरेज कर सकता हूँ। तो ये सारी सुविधाएं भी हमारे पास हैं। तो अगर मैं अपनी स्लाइड में ऐसा कुछ कर रहा हूँ तो आपको ये समझ में आ जाना चाहिए कि मैं क्या करने की कोशिश कर रहा हूँ। तो अगर मैंने यहाँ पे लिखा है y equal to x star two, इसका मतलब ये है कि मैंने x और दो को मल्टीप्लाई करने की कोशिश कर रही है और इसकी जो भी वैल्यू आई है उसको मैंने y के अंदर असाइन कर दिया है। तो यही बात मैंने यहाँ पे लिखी है कि assigns the value two star x to y।
और उसी तरीके से यहाँ पे हमारा जो भी आउटकम आया है उसमें उसमें से मैंने x और y को ऐड किया है और उसको मैंने z के अंदर असाइन कर दिया। तो इसी बात को देखिए मैंने यहाँ पे लिखा है assigns the value x plus y to z। और अगर अब अगर इसी चीज़ को अगर हम अपने R software में करने की कोशिश करते हैं तो देखिए इसकी आपको पहचान यहाँ से हो जाएगी। जी, जैसे ही हमारा कहीं पे ग्रेटर देन साइन लिखा हुआ है, इसका मतलब है कि ये वाला काम मैंने R software के अंदर किया है। और यही चीज़ आप अगर यहाँ पर देखेंगे इस जगह पर, देखिए अब जब मैं कहता हूँ कि आपको इस जगह पर देखना है तो उसमें से मैं यहाँ पे कलम का यूज़ करूँगा और आपको उसको फॉलो करना है। तो अब आप यहाँ पे देखेंगे, यहाँ पे इस तरह के ग्रेटर देन साइन कोई भी नहीं लगा हुआ है। तो यहाँ से आपको पहचान हो जाएगी कि कौन सा पार्ट आपको सॉफ्टवेयर में टाइप करना है और कौन सा पार्ट सॉफ्टवेयर में टाइप नहीं करना है। तो अब आप जब आप सॉफ्टवेयर में आप इसको टाइप करने की कोशिश करेंगे y equal to x into two
और इसके बाद जैसे ही मैं y पर एंटर करूँगा।
को यहाँ पे जो भी इसकी वैल्यू है 40 मिल जाएगी। और उसके बाद में आप फिर से आप इस सिंबल को देखेंगे तो इसका मतलब ये है कि आपने यहाँ पे R software में टाइप करने की कोशिश करी है x plus Y और इसको आपने z में असाइन कर दिया है। तो जब आप z की वैल्यू को देखेंगे तो ये हो जाएगी 60। तो ये चीज़ तो मैंने आपको यहाँ पे करके दिखाई कि आप जब भी R software में ऐसा करेंगे तो ऐसा होगा, लेकिन जब आप इसको R software में करने की कोशिश करेंगे तो आपको कैसा दिखाई देगा। उसके लिए मैंने R software में जो भी ये देखिए आउटकम आता है उसका मैंने एक स्क्रीनशॉट ले करके यहाँ पे लगा दिया है। इससे क्या हमको एडवांटेज मिलेगा कि अगर कोई हमारे छोटे-मोटे कैलकुलेशंस हैं हम उसको आपको यहाँ पे स्क्रीनशॉट पर दिखा सकते हैं और आपको हमारे ऊपर ये फेथ हो जाएगा कि जब भी आप इसको अपने द्वारा R software में एग्जीक्यूट करने की कोशिश करेंगे तो आपको भी ऐसा ही आउटकम मिलना चाहिए। क्यों? क्योंकि जब वह आउटकम अगर मुझको मिल सकता है तो आपको क्यों नहीं मिल सकता है। और अगर ऐसा नहीं हो रहा है इसका मतलब है कि कहीं पर कुछ ना कुछ गलती हो रही है, चाहे वो टाइपोग्राफिकल मिस्टेक हो या कुछ और भी है। तो आप इस स्क्रीनशॉट को देख करके अपनी गलती को भी आप ढूंढ सकते हैं कि आपसे R software में उसी कमांड को एग्जीक्यूट करने पर कहाँ पे मिस्टेक हो रही है। और जब हम ऐसा करेंगे तो इसका फ़ायदा ये होगा कि जो काम मैं आपको क्लास में बैठ कर के समझाने की कोशिश करता हूँ, वह काम यहाँ पर बैठे बैठे खुद ब खुद हो जाएगा। तो ये हमारा देखिए इसका एडवांटेज है। अब मैं आपको एक काम करता हूँ, यही काम मैं आपको देखिए आर सॉफ्टवेयर में करके दिखाता हूँ। जैसे देखिए ये वाला कमांड आपका है x equal to twenty. तो हम देखिए जब भी यहाँ पे अपने आर सॉफ्टवेयर में आएंगे तो देखिए आपको यहाँ पर एक ऐसा आ, आपको स्क्रीन दिखाई पड़ेगा। अभी इसके बारे में आपको चिंता करने की ज़रूरत नहीं, क्योंकि मैं क्योंकि जब हम कोर्स करेंगे तो हम आपको सब ये दिखाएंगे। अब देखिए यहाँ पर मैंने टाइप किया x equal to twenty, देखिए ये यहाँ पे आ गया x equal to twenty, और जब हमने x को लिख करके एंटर किया तो ये इसने हमको दिखा दिया x equal to twenty. अब अगर आप यहाँ से कंपेयर करने की कोशिश करें, जो यहाँ पर ये लिखा हुआ है, देखिए ये ये जो जो भी कुछ ये लिखा हुआ है और जो आर सॉफ्टवेयर में आया है, आप देखेंगे कि दोनों की वैल्यू सेम है, राइट। और उसी के बाद में जब मैंने ये वाला काम करने की मैंने एक कोशिश करी है, तो इसमें से देखिए मैंने क्या किया, मैंने इसी चीज़ को यहाँ पर टाइप करने की कोशिश करी, y is equal to x star two, और देखिए यहाँ पे हमारी y की वैल्यू क्या आ गई, फोर्टी। और फिर मैंने क्या कर दिया, डिफाइन कर दिया z is equal to x plus y। तो देखिए मैं आपके सामने इसको टाइप करने की कोशिश कर रहा हूँ और उसके बाद में z की वैल्यू क्या आ गई, साठ। अब अगर आप ये वाला स्क्रीन यहाँ से यहाँ तक आप अगर देखने की कोशिश करिए, अगर ये जो भी कुछ मैंने यहाँ पे आर सॉफ्टवेयर में किया हुआ है, यही चीज़ मैंने आपको देखिए यहाँ पर स्क्रीनशॉट के थ्रू देने की कोशिश करी है, राइट। तो यहाँ से देखिए आपको ये आपको एडवांटेज मिल जाएगा कि जो भी कुछ हमने यहाँ पर किया हुआ है वह आपको दूर बैठे-बैठे भी एग्जैक्टली समझ में आ जाएगा। तो देखिए ये हमारा अप्रोच रहेगी, ये हमारी अप्रोच ऐसे रहेगी कि हम और आप जैसे कि आमने सामने बैठ करके एक ही क्लास में बैठ करके इस आर सॉफ्टवेयर को सीख रहे हैं। तो आप इन इंस्ट्रक्शंस को एक बार रिवाइज करके अपने दिमाग में बैठाने की कोशिश करिए और अगले लेक्चर से हम आर सॉफ्टवेयर के बारे में फॉर्मली सीखना शुरू करेंगे। तो कब तक कि आप इनको रिवाइज करिए और मैं आपको अगले लेक्चर पर फिर से मिलूंगा। तब तक के लिए गुड बाय।